लाखों की दवाइयाँ भी फेल हैं इसके आगे। धरती का अमृत है, मिल जाए तो छोड़ना मत। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों अगर आपको डायबिटीज़ है या बीपी की समस्या है, यानी ब्लड प्रेशर की बीमारी है, या फिर पथरी की प्रॉब्लम है, या फिर आप बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं जिसके कारण आपको बाल झड़ने की समस्या है, या बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की वजह से आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, तो आज हम दोस्तों आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं जिससे आपकी इन सभी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन हो जाएगा। दोस्तों आज जो हम आपके लिए रेमेडी लेकर आए हैं उससे आप अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में कर सकते हैं, अपनी हेयर से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है उसे भी सही कर सकते हैं, यानी बालों की जड़ें आपकी कमज़ोर हो गई हैं या फिर असमय बाल सफ़ेद हो चुके हैं, तो बालों की सभी प्रकार की समस्याओं को इस रेमेडी से आप सही कर सकते हैं। इसके अलावा ब्यूटी की अगर आपको समस्या है, कील मुहासे निकल आते हैं या फिर चेहरा दागों से भरा हुआ है, तो आप इस रेमेडी का प्रयोग कर सकते हैं। या फिर किडनी से संबंधित कोई भी परेशानी है, किडनी में पथरी है, तो भी आप इस रेमेडी का यूज कर सकते हैं। आज हम दोस्तों आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बता रहे हैं जिससे आप इन सभी प्रॉब्लम्स का हल कर सकते हैं। दोस्तों देख रहे हैं आप ये पौधा, ये पौधा है Sadabahar का पौधा। इसे काफी सारे नामों से जाना जाता है, जैसे कि नयन तारा भी इसे कहा जाता है और भी इसे बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे बारहमासी भी इसे बोला जाता है, सदा फूल भी बोला जाता है इसे, और भी बहुत सारे नाम हैं दोस्तों इसे। इसे लोग अपने घरों में लगा कर रखते हैं, घरों में तो लगा कर रखते हैं लोग, लेकिन उनको इसके गुणों का पता नहीं होता। इस पौधे से हमें बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हो सकते हैं यदि आपको मालूम हो कि इन पौधे के क्या-क्या गुण हैं। दोस्तों जैसा कि आप इसे अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए यूज कर सकते हैं। ब्लड प्रेशर में क्या होता है, जब हमारा ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो हमें बिना बात के गुस्सा आने लगता है और हमारा जो प्रेशर है ब्लड का वो ज़्यादा बढ़ जाता है। तो क्या होता है, हम कुछ भी किसी को भी बोल देते हैं, कोई हमें कुछ बोलता है तो हमें गुस्सा आता है, हम किसी और की बात बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकते। तो इन सभी बातों को यानी हाइपर टेंशन पर कंट्रोल पाने के लिए आप Sadabahar की लीव्स का प्रयोग कर सकते हैं। लास्ट में हम आपको बताएंगे कि आपने इसका यूज़ कैसे करना है। पहला तो हो गया आप हाई ब्लड प्रेशर इसे कंट्रोल में कर सकते हैं। दूसरा, यदि आपको डायबिटीज़ है, शुगर है, तब भी आप इस प्लांट की लीव्स का प्रयोग कर सकते हैं। इस प्लांट में दोस्तों एल्कलॉइड पाया जाता है जिनका हाइपोग्लाइसेमिक इफेक्ट होता है। ये इफेक्ट ब्लड में शुगर के लेवल को कम करने के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। ये एल्कलॉइड पेनक्रियाज की बीटा सेल्स को शक्ति देता है, जिससे पेनक्रियाज सही मात्रा से इंसुलिन निकालने लगता है। तो इंसुलिन अगर हमारा सही हो जाएगा, यानी इंसुलिन वो हार्मोन्स है जो ब्लड में शुगर की मात्रा को कंट्रोल में करके रखता है, और यदि हमारा इंसुलिन सही हो जाएगा तो डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। डायबिटीज़ में इस पौधे के फूल, पत्ते, टहनियाँ, इनका रस पी सकते हैं। इसकी दोस्तों आप चटनी भी बनाकर खा सकते हैं। रात को आपने क्या करना है, पाँच पत्ते एक गिलास पानी में भिगो कर रख दें और सुबह खाली पेट इसका यूज़ कर लें, यानी इस पानी को भी पी लें और हो सके तो पत्तों को भी चबाकर खा सकते हैं आप। यदि पत्तों को नहीं खा सकते तब आप इसके पानी को तो ज़रूर पी लें। और ये पानी आपने सुबह खाली पेट ही लेना है। आपने 10 दिन इसका यूज़ करना है, यानी 10 दिन इसको पीना है और उसके बाद आप अपने जांच करा सकते हैं, टेस्ट करा सकते हैं। इसके बाद फिर देखना आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में आ जाएगी। इसके अलावा दोस्तों यदि आपको ब्यूटी से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है तो ब्यूटी प्रॉब्लम को सही करने के लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। Sadabahar की लीव्स का इस्तेमाल स्किन से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं में फ़ायदेमंद होता है। स्किन पर अगर आपकी खुजली है, इन्फेक्शन है आपको या कोई और प्रॉब्लम है तो आप Sadabahar की लीव्स का लेप बनाएं, लेप बनाकर आप लगाएं तो आप देखेंगे कि आपके जो कील मुहासे हैं या स्किन से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है तो आपकी वो प्रॉब्लम सही हो जाएगी। आपके पिंपल्स निकलते हैं या फिर झुर्रियाँ हो गई हैं आपके चेहरे पर, चेहरा बूढ़ा दिखाई देता है, तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आप Sadabahar की लीव्स का प्रयोग करेंगे ना तो आप कभी भी बूढ़े नहीं होंगे, आप हमेशा जवान रहेंगे। और दोस्तों यदि आपको जोड़ों में दर्द रहता है, जॉइंट पेन है, तब भी आप इसकी लीव्स का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। आपके जॉइंट में कभी भी पेन नहीं होगा, जोड़ों का दर्द बिल्कुल सही रहेगा और आप 100 साल तक हष्ट पुष्ट जिएंगे। जोड़ों का दर्द सही रहेगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। और यदि आपको किडनी स्टोन है, यानी किडनी में स्टोन है और इससे राहत पाना चाहते हैं, तब भी आप इसके पत्तों का काढ़ा पीजिए। और दोस्तों Sadabahar की जो लीव्स होती हैं, जड़ होती है, वो सारे ही फायदेमंद होती हैं। तो आप Sadabahar के पत्ते यदि कहीं आपको मिल जाए तो छोड़ना मत, ये आपकी अनेक हेल्थ प्रॉब्लम को सही कर देगा। और यदि आपके गले में इन्फेक्शन होता है, इन्फेक्शन की वजह से आपको बुखार हो जाता है या फिर आपका गला दुखने लगता है, खाया पिया अच्छे से नहीं जाता, तब भी आप इसके लीव्स का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी जो Sadabahar की लीव्स होती हैं, पत्तियां होती हैं, वो इन्फेक्शन की समस्या को दूर कर देती हैं। इसमें मौजूद एल्कलॉइड सरपेंटिन नामक तत्व जो होता है वो शरीर में मौजूद संक्रमण को दूर करने में बहुत ही उपयोगी माना जाता है। और दोस्तों यदि आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहते हैं तब आप इसके पत्तों का काढ़ा जरूर पिए, इम्यूनिटी को बढ़ाने में आपकी बहुत सारी मदद हो जाएगी। और भी दोस्तों इसके बहुत सारे फायदे हैं इन लीव्स के, तो आपको कहीं पर ये पौधा मिल जाए तो आप इसका यूज जरूर करना। यदि आपको बालों से जुड़ी कोई भी समस्या है, बाल कमजोर हो गए हैं, बाल टूटने लगे हैं, दो मुँहे बाल हैं या बालों की और कोई प्रॉब्लम है, तब आप इसका यूज कर सकते हैं। अपनी ब्यूटी को बढ़ा सकते हैं इन लीव्स का प्रयोग करके। दोस्तों ये जो पौधा है ना, जब भी आप इसका यूज़ करें तो इसका पेस्ट बनाने से पहले इसे अच्छे से धो लें, फिर इसका पेस्ट बनाएं और इसके पेस्ट को आप चटनी की तरह खा सकते हैं। जैसे कि डायबिटीज़ में आप इसकी चटनी बनाकर खा सकते हैं, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और यदि बीपी को कंट्रोल करना चाहते हैं तब भी आप इसके पत्तों का काढ़ा पीजिए या फिर इस प्लांट की जो जड़ होती है ना, उसका आप यूज़ कर सकते हैं। जड़ का काढ़ा बना सकते हैं या जड़ को ऐसे ही खा सकते हैं। तो इस तरह से इसका यूज़ करें। और दोस्तों ये जो पौधा होता है, ये प्लांट है, इसकी लीव्स हमारे अंदर कैंसर को भी पनपने नहीं देती, कैंसर को भी ये कंट्रोल में करके रखती हैं। तो दोस्तों जो ये पौधा होता है ना, इसकी जो पत्तियां होती हैं बहुत ही चिकनी चिकनी होती हैं, बहुत ही मुलायम सी होती हैं। और इस पर जो फूल आते हैं, ये दो तरह का होता है। इस पर जो फूल आते हैं, एक तो सफ़ेद रंग के आते हैं, एक पिंक कलर के आते हैं। तो आप कोई भी पौधा ले सकते हैं, चाहे तो आप पिंक कलर वाला ले लें या फिर वाइट कलर का भी आप ले सकते हैं। तो आप इस तरीके से इसका यूज करें, जैसे हमने बताया आपको, उस तरह से यूज करके आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम्स को सही कर सकते हैं। दोस्तों अब बात आती है कि आपने इसके पत्तों का यानी इसकी लीव्स का कितने दिन सेवन करना है। दोस्तों सभी प्रॉब्लम्स में आप इसका यूज़ कम से कम सात दिन जरूर करें। सात दिन में आप देखेंगे इसका प्रयोग करके कि आपकी डायबिटीज़ सही है, आपकी जो ब्यूटी से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है वो नहीं रहेगी आपको। और यदि किडनी में पथरी है तो उसके लिए भी एक काफ़ी रामबाण रेमेडी है। और हाइपरटेंशन रखते हैं, हाइपरटेंशन में बहुत ही प्रॉब्लम हो जाती है, लोगों को सर दर्द होने लगता है, गुस्सा आने लगता है बिना बात के, तब अपनी हाइपरटेंशन को भी आप कंट्रोल में कर सकते हैं इस प्लांट के लीव्स से। दोस्तों यदि आपको कैंसर है, कैंसर को भी ये कंट्रोल करने में आपकी बहुत हेल्प करेगा। तो दोस्तों आप इस पौधे के गुण जान ही गए कि कितने फ़ायदेमंद है ये पौधा हमारे लिए। तो जहाँ भी कहीं भी आपको मिले तो इसको छोड़ना मत, इसका काढ़ा जरूर पीना बनाकर घर में ले आए इसकी लीव्स और घर में काढ़ा बनाकर इसका जरूर यूज करें। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, उम्मीद है आपको बहुत पसंद आई होगी, काफ़ी नॉलेज मिली होगी आपको। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ जिन लोगों को ज़रूरत है इस वीडियो की उन्हें शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही रेमेडी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।